तो कैसे दोस्तों, उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे और अपना ख्याल आप लोग अच्छे से रख रहे होंगे। दोस्तों एक बड़ी इंटरेस्टिंग जानकारी है जो कि आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा और कुछ ऐसी चीज़ें हैं इंपॉर्टेंट टिप्स जिसका अगर आप फॉलो करेंगे तो आपको इसका जो लाभ है वो ज़रूर मिलेगा। तो सबसे पहले आज मैं बात यहाँ पर करने वाला हूँ बहुत सारे जॉब नोटिफिकेशन के बारे में। मैं आपको अक्सर बताता रहता हूँ कि इस तरह की वैकेंसीज़ हैं, अलग अलग जगहों पर आप देख रहे हैं कि वैकेंसीज़ ओपन हो रही हैं और उसके लिए बहुत जगहों पर आप देखते हैं कि जो आपको इंटरव्यू है वो भी फेस करने पड़ते हैं। हालांकि कुछ जगहों पर रिटर्न और उसके बाद मेरिट के आधार पर भी आप देखते हैं कि सिलेक्शन हो रहे हैं, लेकिन इंटरव्यू के प्रोसेस अभी भी बहुत सारी जगहों पर हैं। तो इसको लेकर के आपकी जो तैयारी है वो किस स्तर की होनी चाहिए और इसमें कुछ ऐसी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जिसका ध्यान आपको रखना चाहिए और आप उन चीज़ों को जब आप ये कह सकते हैं कि सही तरीके से समझेंगे तो आप देखेंगे कि आपको इस तरह के जो इंटरव्यूज़ और ख़ासतौर से स्पेसिफिक जॉब के लिए कुछ इंटरव्यूज़ जिसके लिए आप तैयारी कर रहे थे आपको उसमें जो समस्याएं हैं वो कम होंगी। तो सबसे पहले बहुत सारे प्रोफेशनल्स आपको इस समय मिल जाएंगे जो बहुत सारी चीज़ें या बहुत छोटी छोटी बारीकियां आपको बता सकते हैं कि आपको क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, इंटरव्यू के दौरान आपको किस तरीके का जो बिहेवियर है वो रखना है, जो सवाल आपसे पूछे जा रहे हैं या जो भी आपका एप्टीट्यूड टेस्ट हो रहा है उसमें आपको किन किन चीज़ों पर फोकस करना चाहिए, तो वो सहायता भी आप ले सकते हैं। लेकिन कुछ बेसिक चीज़ें ऐसी होती हैं जो कि आपको पता होनी चाहिए। अगर आप नहीं भी आप किसी एक्सपर्ट की सलाह ले रहे हैं तो भी ये कुछ बेसिक मैनर्स है जिनका ध्यान आपको रखना चाहिए। देखिए सबसे पहले क्या है, आप इंटरव्यू के लिए जा रहे हैं, आप सबसे पहला फोकस आपका ये होता है कि आप कॉन्फिडेंट दिखें और इसलिए आप किसी अच्छे कपड़ों का जो चयन है वो करते हैं और आपको ये लगता है कि आप इसकी वजह से जो सिलेक्शन है वो पा जाएंगे, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। पर्सनालिटी आपकी मैटर ज़रूर करती है, लेकिन आपको ध्यान ये रखना है कि जहाँ पर भी आप इंटरव्यू के लिए पहुँच रहे हैं वहाँ पर किस जॉब प्रोफाइल के लिए आप इंटरव्यू देने के लिए गए हैं, आपको पहले तो उस चीज़ को समझना चाहिए। और दूसरा ये है कि इन चीज़ों को कितना कॉन्फिडेंटली आप रिप्रेजेंट कर सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि आप जो आपसे पूछा जा रहा है आपको वो सारी बातें पता हों, क्योंकि इंटरव्यू के अंदर बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं जो अमूमन लोगों को फेस करनी पड़ती है। या ऐसा भी हो सकता है कि आपको किसी बात का ज्ञान ना हो, लेकिन प्रेजेंटेशन आपका कैसा है, वे ऑफ टॉकिंग आपकी कैसी है, जिस चीज़ के लिए आप इंटरव्यू देने के लिए गए हैं उसके बारे में आपकी समझ कितनी है, इस चीज़ पर आपको ज़्यादा फोकस करना चाहिए। और इन बातों का आप ध्यान रखेंगे, आप देखेंगे आपको तो सफलता भी ज़रूर मिलेगी और अगर सफलता नहीं भी मिल रही है तब भी आप देखेंगे कि आपकी जो पर्सनैलिटी है उसमें एक अलग तरीके का सुधार आपको नजर आएगा। तो उम्मीद करता हूँ कि जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। मिलते हैं अगले वीडियो में।